Hello everyone, welcome to Knowlified. Indian polity for civil services and other competitive exams, ये हमारा कोर्स चल रहा है और historical evolution of Indian constitution ये हम पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों, अब तक हम लोग regulating act of 1773, Pitt's India act of 1784, charter act of 1813, 1833 and 1853 in acts को पढ़ चुके हैं। और ये सारे के सारे जो एक्ट्स हैं ये तब पास हुए जब इंडिया में कंपनी का रूल था। आज से हम उन एक्ट्स को पढ़ेंगे जब इंडिया में क्राउन का रूल हो गया, ब्रिटिश क्राउन जब इंडिया में डायरेक्ट रूल करने लग गई उस समय, उसके बाद जितने भी एक्ट्स पास हुए आज से हम उन एक्ट्स को पढ़ेंगे। ये एक्ट्स हैं government of India act 1858, India council acts of 1861, 1892 and 1909, government of India act 1919, government of India act 1935 and India independence act of 1947। ठीक है, तो हम सबसे पहले एक्ट पे चलते हैं, government of India act 1858। दोस्तों, एक्ट्स के प्रोविजन को पढ़ने से पहले मैं इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बता देता हूँ। इंडिया में ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल ख़त्म करने का जो बैकग्राउंड था, जो बेस था, वो चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में ही सेट हो गया था। वो मैंने आपको पहले भी बताया था कि 1853 के पहले के जितने भी चार्टर एक्ट्स थे उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल को 20-20 इयर्स के लिए एक्सटेंड कर रही थी ब्रिटेन की पार्लियामेंट, ब्रिटेन का क्राउन। ठीक है, लेकिन 1853 वाले चार्टर एक्ट में ये जो टाइम पीरियड था कंपनी के रूल को एक्सटेंड करने का इंडिया में, इसको इन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया। That means कि at any point of time जो ब्रिटिश क्राउन है वो ईस्ट इंडिया कंपनी से इंडिया का जो रूल है वो ले सकती है, छीन सकती है। ठीक है, हुआ भी ऐसा ही। ठीक, 1853 के एक्ट में वो टाइम पीरियड स्पेसिफाई नहीं किया और 1858 में ब्रिटेन की क्राउन ने, ब्रिटिश क्राउन ने ईस्ट इंडिया कंपनी से इंडिया को अपने हाथ में ले लिया और इंडिया का पूरा का पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। अच्छा, इसका एक सॉलिड रीजन भी उनको मिल गया ब्रिटिश क्राउन को, ब्रिटिश पार्लियामेंट को, ईस्ट इंडिया कंपनी से इंडिया का जो रूल है उसको अपने हाथ में लेने का। और वो जो सॉलिड रीजन है वो है रिवोल्ट ऑफ 1857, जिसको कि हम लोग कहते हैं फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस। ठीक है, 1857 में जो रिवोल्ट हुआ इंडिया को ब्रिटिशर्स से आज़ाद करने के लिए, अपनी इंडिपेंडेंस को पाने के लिए, उससे ब्रिटेन की क्राउन और ब्रिटेन की पार्लियामेंट को ये लगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ यहाँ पर लोगों के मन में बहुत ज़्यादा गुस्सा भरा पड़ा है। ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल से इंडियंस जो है वो सेटिस्फाइड नहीं है, ठीक है। तो उन्होंने सोचा कि अब जो है हमको ईस्ट इंडिया कंपनी से इंडिया का रूल ले लेना चाहिए, अगर हमको अब इंडिया के ऊपर अपना जो कंट्रोल है, अपना जो रूल है, उसको बहुत ही स्मूथली चलाना है तो, ठीक है। तो इसको ब्रिटिश पार्लियामेंट में इस एक्ट को कहा गया act of good government of India, ठीक है। अब ये इनकी चालाकी देखिए, act of good government of India, good government किसका? ब्रिटिश पार्लियामेंट का। यानी कि इन्होंने ये दिखाया कि अब जो हम आपके ऊपर शासन करेंगे, अब हम गुड गवर्नमेंट लेके आएंगे। अब तक जो था वो बैड गवर्नमेंट था। बैड गवर्नमेंट कौन थी? ईस्ट इंडिया कंपनी की गवर्नमेंट। गुड गवर्नमेंट कौन सी होगी? अब जो ब्रिटिश क्राउन की गवर्नमेंट आएगी, ब्रिटिश पार्लियामेंट की जो गवर्नमेंट आएगी वो गुड गवर्नमेंट होगी, ठीक है। तो ये एक तरीके से ब्रेन वॉश करने की टेक्निक थी इंडियंस की, ठीक है। अच्छा, this act was introduced by Lord Palmerston in British Parliament. इन्होंने फरवरी 1858 में ब्रिटिश पार्लियामेंट में इस एक्ट को इंट्रोड्यूस किया था, government of India act of 1858 को, ठीक है। और इसको इंट्रोड्यूस करने के बाद जो इन्होंने मेन रीजंस बताए थे इस एक्ट को इंट्रोड्यूस करने के, वो रीजंस ये बताए थे। एक तो ईस्ट इंडिया कंपनी की अटर रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताई थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में अच्छी गवर्नमेंट, अच्छी गवर्नेंस देने के लिए बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिबल, मतलब बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिबली बिहेव नहीं कर रही है और बहुत ही ज़्यादा इररिस्पॉन्सिबली बिहेव कर रही है, ठीक है। दूसरा इन्होंने बताया था कि जो डबल गवर्नमेंट है इंडिया में, यानी कि जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल, जो दो बॉडीज बनाई गई थी, उनके, उनसे जो डबल गवर्नमेंट इंडिया में प्रोवाइड कराई जा रही थी वो बिल्कुल ही फेल है, ठीक है। वो मैंने आपको पहले ही बताया था कि वो जो है जब पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 में वो लागू हुआ था ड्यूल गवर्नमेंट का सिस्टम, उस टाइम पे भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज हुआ था। क्यों? क्योंकि उसमें जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो ओवरलैप हो रही थी, ठीक है ना। रिस्पॉन्सिबिलिटी जो थी वो क्लियरली डिवाइडेड नहीं थी, ठीक। तो ये जो लॉर्ड पाल्मस्टन थे, इन्होंने भी जब Government of India Act 1858 को ब्रिटिश पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया तो उन्होंने इसके दो कारण बताए, एक तो ईस्ट इंडिया कंपनी की अटर रिस्पॉन्सिबिलिटी और दूसरा फेलर ऑफ डबल गवर्नमेंट, ठीक है। और ये एक्ट पास हुआ ब्रिटिश पार्लियामेंट में 2 अगस्त अट्ठारह सौ अट्ठावन, सेकेंड ऑफ अगस्त 1858। और उस टाइम पे जो ब्रिटेन, ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे वो थे बेंजामिन डिजराइली, ठीक है। अच्छा, जब ये एक्ट इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड पाल्मस्टन ने, ये भी ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था फरवरी 1858 में, लेकिन इसके बाद फिर इनकी गवर्नमेंट गिर गई, ठीक है, और फिर अगस्त, अ, 1858 में जब ये एक्ट पास हुआ उस टाइम पे जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे वो थे बेंजामिन डिजराइली। ठीक है, और ये जो लॉर्ड पाल्मर्स्टन थे जिन्होंने ओरिजिनली इस एक्ट को इंट्रोड्यूस किया था, ये अपोजिशन में बैठे हुए थे। ठीक है दोस्तों, तो ये, अ, बैकग्राउंड था इस एक्ट को इंट्रोड्यूस करवाने का, अ, ब्रिटेन की पार्लियामेंट में। अब हम इसके मेजर प्रोविजंस पढ़ते हैं कि इस एक्ट को इंट्रोड्यूस करने के बाद क्या-क्या चेंजेस आए। तो दोस्तों इस एक्ट का जो सबसे मेजर प्रोविजन है वो ये है कि अब जो इंडिया है उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल पूरी तरीके से खत्म हो गया है और अब इंडिया डायरेक्टली ब्रिटेन की जो पार्लियामेंट है, ब्रिटेन का जो क्राउन है वो रूल करेगा। ठीक है, तो इसका जो सबसे मेजर प्रोविजन है वो है India henceforth was to be governed by and in the name of her majesty, यानी कि अब इंडिया के ऊपर डायरेक्टली ब्रिटेन की क्राउन का रूल होगा, ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल को खत्म किया जाता है। ठीक, जो सेकंड मेजर प्रोविजन है वो ये है कि जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का पोस्ट था इसकी फिर से रीब्रांडिंग की गई और इसको वायसराय ऑफ इंडिया कहा जाने लगा। ठीक है, और ये जो वायसराय ऑफ इंडिया होता था ये direct representative of Britain, British crown होता था इन इंडिया। ठीक है, जो वायसराय होता था वो डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव किसका होता था, ब्रिटेन की क्राउन का होता था। ठीक, 1858 में जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे वो थे लॉर्ड कैनिंग। ठीक, तो यही लॉर्ड कैनिंग ही पहले वायसराय बन गए, first viceroy of India Lord Canning. ठीक है, इस एक्ट ने जो डबल गवर्नमेंट का सिस्टम था, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का, उसको खत्म कर दिया। ठीक, तो अब डबल गवर्नमेंट इंडिया में नहीं है। ठीक है, तो मेजर प्रोविजंस ध्यान से देखिए। अब इंडिया डायरेक्ट क्राउन के कंट्रोल में आ गई, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को वायसराय ऑफ इंडिया कहा जाने लग गया, लॉर्ड कैनिंग जो थे वो पहले वायसराय थे, जो वायसराय था वो direct representative of British, Britain, British crown था, और जो डबल गवर्नमेंट का सिस्टम था उसको एबॉलिश कर दिया गया। ठीक है, अब इसका जो नेक्स्ट प्रोविजन है, मेजर प्रोविजन है, यहां पर अब एक नए ऑफिस की शुरुआत हुई, secretary of state for India. ठीक है, SOS, secretary of state for India, ये इन्होंने एक नया ऑफिस बनाया। ये जो ऑफिस था इसकी जो सीट थी वो लंदन में थी, यानी कि ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था ये कहाँ बैठता था, लंदन में बैठता था, ये इंडिया में नहीं आता था। ठीक, इसको जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था इसको इंडिया के ऊपर पूरा कंट्रोल और पूरी अथॉरिटी दी गई, ठीक है ना। This office vested with complete authority and control over India. India की पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दी गई? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को दी गई, ठीक है। ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होता था ये ब्रिटिश, ब्रिटिश कैबिनेट का एक, अ, मेंबर होता था, यानी कि वहां का कोई मंत्री होता था ब्रिटिश कैबिनेट का, ठीक है। और ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता था, ठीक है। रिस्पॉन्सिबिलिटी इसकी ब्रिटिश पार्लियामेंट की होती थी। लॉर्ड स्टैनली ये पहले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, ठीक है। तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट समझ में आया। इसकी जो सीट थी यानी कि इसका जो ऑफिस था वो लंदन में था, ठीक है। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, इसके पास इंडिया को कंट्रोल करने का कंप्लीट अथॉरिटी थी, ठीक है। ये ब्रिटेन की कैबिनेट का एक मेंबर होता था और ब्रिटिश पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता था, ठीक है। अच्छा, इसको एडवाइस करने के लिए एक काउंसिल ऑफ इंडिया बनाई गई जिसमें कि 15 मेंबर्स थे। काउंसिल ऑफ इंडिया में, अ, 15 मेंबर्स थे और ये जो काउंसिल ऑफ इंडिया थी ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को एडवाइस करने के लिए बनाई गई थी, यानी कि ये एक एडवाइजरी बॉडी थी, ठीक है। इसका जो चेयरमैन होता था काउंसिल ऑफ इंडिया का वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ही होता था, ठीक है, क्योंकि उसी को एडवाइस करने के लिए इस बॉडी को बनाया गया था। अच्छा, इसको, इसका जो, इसको जो बनाया गया था वो एज ए कॉर्पोरेट बॉडी बनाया गया था, यानी कि ये किसी को भी स्यू कर सकती थी और इसके ऊपर भी कोई भी केस कर सकता था। अगर ये कुछ भी इररिस्पॉन्सिबल काम करती है, कुछ भी करती है, तो इसके ऊपर इंडिया में या इंग्लैंड में कोई भी केस कर सकता था और ये किसी के ऊपर भी केस कर सकती थी अगर कोई इसकी बात नहीं माने तो, ठीक है। तो ये एक कॉर्पोरेट बॉडी की तरह बनाया गया था। अच्छा, इसको ना थोड़ा सीरियसली बनाया था ब्रिटिश पार्लियामेंट में। सीरियसली इसलिए बनाया था क्योंकि उन्होंने कहा था कि ये जो 15 मेंबर्स होंगे काउंसिल ऑफ इंडिया के, ठीक है, इसके, इस काउंसिल का मेंबर बनने की कुछ क्वालिफिकेशन होगी और उस क्वालिफिकेशन में एक क्वालिफिकेशन ये भी थी कि जो भी मेंबर्स होंगे उनको मिनिमम 10 इयर्स का एक्सपीरियंस होगा इंडिया में काम करने का, यानी कि उन्होंने कम से कम 10 साल तक इंडिया में काम किया होगा तभी वो इस, अ, काउंसिल का मेंबर बन सकते थे, ठीक है। और ये जो 10 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है ये, अ, इसको हुए 10 साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, यानी कि जब वो, अ, अ, इसका मेंबर बनेंगे, अ, काउंसिल ऑफ इंडिया के, ठीक है, तो उनको रिसेंटली में ही 10 इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, अ, इंडिया में काम करने का, ठीक है। तो अब इस एक्ट का जो आउटकम है वो देख लेते हैं। ये सारे के सारे इसके मेजर प्रोविजंस थे। अब इसके आउटकम्स क्या हुए? तो दोस्तों ये जो एक्ट है ये मेनली इस एक्ट ने वो प्रोविजंस दिए कि इंग्लैंड से इंडिया की गवर्नमेंट को कैसे कंट्रोल किया जाए, उस रास्ते को केवल चेंज किया, ठीक है, इंडिया में जो गवर्नमेंट चल रही थी, जो ग्राउंड पे जो गवर्नमेंट काम कर रही थी, उसमें इन्होंने कुछ भी मेजर चेंजेस नहीं किए, बस केवल नाम चेंज कर दिया और जो डबल गवर्नमेंट थी उसको खत्म कर दिया। Governor general of India viceroy बन गया और जो ड्यूल गवर्नमेंट थी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल की उसको खत्म कर दिया। इसके अलावा इन्होंने इंडिया में कोई भी चेंजेस नहीं किए। अभी भी वही वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल उसी तरीके से अपना गवर्नेंस यहाँ पे चला, अपनी गवर्नमेंट यहाँ पर चला रही थी। ठीक है, तो इन्होंने जो मे-, मेजरली चेंज किया वो क्या किया कि इंग्लैंड से इंडिया की गवर्नमेंट को कैसे कंट्रोल किया जाए, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बना दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल खत्म कर दिया। तो इन्होंने केवल जो मेजरली चेंज किए वो यही किए। ठीक है, और यही इस एक्ट का एक ड्रॉबैक भी है। क्यों? क्योंकि 1857 की का जो रिवॉल्ट हुआ था उसके बाद यहाँ के लोग भी ये सोच रहे थे कि कुछ सब्सटेंसिव चेंजेज होंगे इंडिया की गवर्नमेंट में, इंडिया को कैसे गवर्न कर रही है ब्रिटेन की गवर्नमेंट, ब्रिटेन की पार्लियामेंट, ब्रिटेन का क्राउन, कुछ उसमें सब्सटेंसिव चेंजेज होंगे, लेकिन उसमें कुछ भी सब्सटेंसिव चेंजेस नहीं हुए। ठीक है, तो it did not alter in any substantial way the system of government that prevailed in India. ठीक है दोस्तों, इस एक्ट को हम अगर हम समराइज करें तो इस फ्लो चार्ट से समराइज कर सकते हैं। बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर इनको एबॉलिश कर दिया गया। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया इस ये बन गया वायसराय ऑफ इंडिया और Lord Canning was the first viceroy of India. ठीक है, ब्रिटिश पार्लियामेंट ये अपॉइंट करती थी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को और इसकी काउंसिल ऑफ इंडिया को, जिसमें 15 मेंबर्स थे। ठीक है, और जो इंडिया में क्राउन का रिप्रेजेंटेटिव था वो था वायसराय, इसको अपॉइंट करता था क्राउन। अच्छा, ये जो फ्लो चार्ट है यही कम्युनिकेशन चैनल भी था उस टाइम पे। ठीक है, viceroy was responsible for secretary, secretary of state, and secretary of state was responsible for British parliament. ठीक है, यानी कि वायसराय को अगर ब्रिटिश पार्लियामेंट से या वहां की क्राउन से कुछ भी बात करनी होगी तो वो किसके थ्रू करेगा? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के। Secretary of state has full control and authority over matters of India. ठीक है, यही कम्युनिकेशन चैनल भी था। वायसराय किससे बात करेगा? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से, एंड सेक्रेटरी ऑफ स्टेट किससे बात करेगी? ब्रिटिश पार्लियामेंट से। ठीक है, तो ये हो गया Government of India Act 1858। अब हम अपने नेक्स्ट एक्ट पे चलते हैं, that is India Council Act of 1861।
ठीक है, 1858 का Government of India Act आया और उसके तीन साल के बाद ही Indian Council Act 1861 आया। इसका एक कारण था, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 1858 का जो एक्ट था उसका एक ड्रॉबैक था कि उसमें इंडिया के अंदर कैसी गवर्नमेंट बनेगी ग्राउंड पे, उसमें बहुत ज़्यादा सब्सटेंशियल चेंजेस नहीं आए, उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए। केवल उन, उस तरीके पे चेंज किया गया कि इंग्लैंड से इंडिया की गवर्नमेंट को कैसे कंट्रोल किया जाए। ठीक है, तो ब्रिटेन की जो पार्लियामेंट थी वो इस चीज को भांप गई कि इंडिया के लोग यहाँ पे ग्राउंड रूप में कैसे गवर्नमेंट काम करेगी उसके ऊपर अब बहुत ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो उन्होंने 1858 के इस ड्रॉबैक को खत्म करने के लिए तीन साल के बाद ही India Council Act of 1861 पास किया। ठीक है, तो इस एक्ट को, इस एक्ट, ये एक्ट, इसके बाद 1892 का एक्ट और 1909 का एक्ट, इन एक्ट्स में इंडियन को, इंडियंस को इंडिया की गवर्नमेंट के साथ एसोसिएट करने का के रास्ते बनाए गए कि किस तरीके से इंडियंस को भी पार्टिसिपेट कराया जाए इंडिया की गवर्नमेंट में। ठीक है, तो this act was passed in pursuance of policy of association. ठीक है, अब इंडियंस को भी इंडिया की गवर्नमेंट के साथ एसोसिएट करने की कोशिश की जाने लगी। ठीक है, तो इसके मेजर प्रोविजंस देखते हैं India Indian Council Act of 1861 के। It started associating Indians in law making process. ठीक है, इन एक्ट से जो वायसराय की लेजिस्लेटिव काउंसिल्स थी उनमें इंडियंस को भी पार्टिसिपेट करवाने के मौके दिए जाने लगे। एग्जीक्यूटिव काउंसिल में तो नहीं मिल रहे थे अभी, लेकिन जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसमें इंडियंस को भी पार्टिसिपेट किया करवाया जाने लग गया। ठीक है, अच्छा, मैंने आपको पहले के एक्ट्स में बताया था कि जो वायसराय यानी जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया उस टाइम का और अब का वायसराय, इसकी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसमें सिक्स मेंबर्स होते थे। ठीक है, तो इस एक्ट में ये प्रोविजन किया गया कि वायसराय को कुछ इंडियंस को as a non official member अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में पार्टिसिपेट करवाना चाहिए, यानी कि कुछ इंडियंस को नॉमिनेट करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है वायसराय की, उसकी जो स्ट्रेंथ छः थी वो अब सिक्स टू ट्वेल्व हो सकती है, यानी ट्वेल्व तक बढ़ सकती है। और वायसराय को कुछ इंडियंस को अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में as a non official member participate करवाना चाहिए। ठीक है, नॉन ऑफिशियल मेंबर और ऑफिशियल मेंबर्स में ये डिफरेंस होता था कि ऑफिशियल मेंबर्स के पास के पास ज्यादा पावर्स होती थी। ठीक है, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जो है वो नॉन ऑफिशियल मेंबर जो है वो केवल डिस्कशन में पार्ट करता था, वोटिंग वगैरह में पार्ट नहीं करता था। ठीक है, तो उन्होंने कहा कि non as a non official member उसको इंडियन को पार्टिसिपेट करवाओ।
ठीक है, तो इस प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए जो लॉर्ड कैनिंग थे, जो फर्स्ट वायसराय थे, उन्होंने तीन इंडियंस को अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में, अ, नॉमिनेट किया। कौन-कौन? राजा ऑफ बनारस, महाराजा ऑफ पटियाला और सर दिनकर राव। ये तीन इंडियंस थे जिनको कि सबसे पहली बार लॉर्ड कैनिंग ने अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉमिनेट किया। ठीक है, अच्छा, जो सेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में स्टार्ट हुआ था, यानी कि सारी की सारी पावर जो है वो governor, governor general of India इनके हाथ में जो देने की शुरुआत हुई थी रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में, और जो कि अपने पीक पे पहुंची चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में, जब जो प्रोविंसेस थे उनकी लेजिस्लेटिव पावर को भी खत्म कर दिया चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में। मैंने आपको सारी चीजें डिटेल में बताई थी। ठीक है, उस प्रोसेस को यहां से खत्म करना चालू किया। ठीक है, और उसका रिवर्स जो प्रोसेस है वो स्टार्ट किया, प्रोसेस ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन का। ठीक है, यानी कि पावर्स को जो है अब वो धीरे-धीरे बांट रहे हैं अलग-अलग उसमें। ठीक, तो ये जो, अ, डिसेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ, इसमें सबसे पहले इन्होंने ये किया कि जो लेजिस्लेटिव पावर्स छीनी थी मद्रास और बॉम्बे से, एक्ट ऑफ चार्टर एक्ट ऑफ 1833 से, उसको उनको वापस दे दिया गया। और ये कहा गया है कि जो प्रोविंसेज हैं, अ, मद्रास और बॉम्बे की, वो अपनी, अपने जो कानून है वो अपने लॉज खुद ही बनाए, अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल उनकी वापस कर दी गई और वहां पर भी लेजिस्लेटिव काउंसिल प्रोविंसेस की बना दी गई। ठीक है, इसी तरीके से कुछ नई लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाई गई। बंगाल में बनाई गई 1862 में, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पे बनाई गई 1866 में और पंजाब में बनाई गई 1897 में। यानी कि जो प्रोसेस ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन था वो चालू हो गया, सेंटर में, सेंटर की पावर को बांटा गया प्रोविंसेस में। ठीक है, अच्छा, इसमें एक प्रोविजन ये दिया गया कि जो वायसराय है वो, अ, बिजनेस जो मतलब अपनी काउंसिल में काम को ढंग से स्मूथली करने के लिए, ठीक है ना, ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस के लिए, ठीक है, कुछ भी रूल बना सकता है। अपनी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भी ढंग से काम को करने के लिए और अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी ढंग से काम को करने के लिए जो बिजनेस रूल है वो बना सकता है। ये आज की तरह ही है, जैसे आज भी पार्लियामेंट में ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल होता है, ठीक है, ताकि, अ, पार्लियामेंट्स और स्टेट असेंबलीज में स-, जो प्रोसेस है उस, उन प्रोसेस को कोडिफाई करके ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल कहा जाता है, जिसमें ये कहा जाता है कि ऐसे एक्ट इंट्रोड्यूस होगा, ऐसे वोटिंग होगी, ये, ये सब ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स हैं। इसी तरीके से उस टाइम पर यह था कि वायसराय जो है वो ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल बनाएगा अपनी एग्जीक्यूटिव काउंसिल और अपनी लेजिस्लेटिव काउंसिल में ढंग से कामों को करने के लिए। ठीक है, तो ये जो एक्ट था इसी ने जो कैनिंग ने, पहले एक चीज मैं आपको बता देता हूं, जो इंडिया में पोर्टफोलियो सिस्टम है, पोर्टफोलियो सिस्टम मतलब मंत्रालय सिस्टम, मिनिस्ट्री सिस्टम, कि ये गृह मंत्री होंगे, ये गृह मंत्रालय देखेंगे, ये रक्षा मंत्री होंगे, डिफेंस मिनिस्टर होंगे, ये डिफेंस मिनिस्ट्री देखेंगे, ये फॉरेन मिनिस्ट्री देखेंगे, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री देखेंगे, ठीक है। तो मिनिस्ट्री को पोर्टफोलियो कहते हैं, ठीक है। तो ये जो पोर्टफोलियो सिस्टम है ये इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था 1859 में लॉर्ड कैनिंग ने, और इन्होंने जो अपनी एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसमें जो मेंबर्स थे, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में कितने मेंबर्स होते थे? चार मेंबर्स होते थे, फोर मेंबर्स होते थे। मैंने पिछले एक्ट्स में आपको बताया है, ठीक है, कि पहले चार मेंबर्स थे, फिर पिट्स में तीन कर दिए गए, फिर उसके बाद एक लॉ मेंबर और ऐड कर दिया गया, ठीक है। तो टोटल फोर मेंबर्स होते थे। तो उन फोर चारों के चारों मेंबर्स को, ठीक है, एक एक पोर्टफोलियो दे दिया कि ये वाला जो मेंबर है वो होम मिनिस्ट्री देखेगा, ये वाला जो मेंबर है वो मिलिट्री देखेगा, ये वाला जो मेंबर है ये लॉ देखेगा, ऐसे करके इन्होंने पोर्टफोलियो बना दिए हर एक मेंबर के, ठीक है। तो द पोर्टफोलियो और ministry system of governance was introduced by Lord Canning in India in 1859, ठीक है। तो जो इंडियन काउंसिल ऑफ 1861 में ये वाला प्रोविजन था, उससे लॉर्ड कैनिंग के इस पोर्टफोलियो सिस्टम को वैलिडिटी मिल गई। लॉर्ड कैनिंग ने कहा कि मैं जो है स्मूथ ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस के लिए इस पोर्ट, इन पोर्टफोलियोज को बना रहा हूं, ताकि जो मेंबर्स हैं उनके जो, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनकी जो पावर्स हैं वो कोलैप्स ना करें, वो ओवरलैप ना करें, ठीक है। और इसके साथ साथ ही इस एक्ट ने वायसराय को ऑर्डिनेंसेज इशू करने का भी पावर दिया और ये भी कहा कि वो काउंसिल के जो काउंसिल है उनके किसी फैसले को, किसी डिसीजन को ओवर रूल भी कर सकता है, ठीक है। यानी कि वायसराय को पावरफुल बनाया गया। एक तरफ तो डिसेंट्रलाइजेशन चालू हुआ और दूसरी तरफ वायसराय को पावरफुल भी बनाया गया इस एक्ट में, ठीक है। अच्छा, इसमें जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी वायसराय की, जिसमें फोर मेंबर्स थे, उसको एक्सटेंड किया गया और एक पांचवा मेंबर ऐड किया गया, ठीक है। और इस ये जो पांचवा मेंबर होता था ये एक एमिनेंट जूरिस्ट होना चाहिए, यानी जूरिस्ट यानी कि जिसको कि कानून की, लॉज की, न्याय की, जजमेंट की, इसकी बहुत ज़्यादा नॉलेज हो, ठीक है ना। तो ये जो पांचवा मेंबर है ये एक एमिनेंट जूरिस्ट होना चाहिए। वायसराय की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसको एक्सटेंड किया गया, ठीक है। मैंने आपको पहले बताया था कि कैनिंग ने पोर्टफोलियो सिस्टम किया था, तो ये जो पांचों के पांचों मेंबर थे इन सबके पास एक एक फंक्शन था। एक होम मिनिस्ट्री देखता था, एक मिलिट्री देखता था, एक लॉ देखता था, एक रेवेन्यू देखता था और एक फाइनेंसेस देखता था। तो इन पांचों के जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पांचों मेंबर्स थे इन सबका पोर्टफोलियो डिसाइड हो गया, ठीक है। इसके साथ ही जो लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो भी लॉज बनेंगी ठीक है, उसमें वायसराय का एसेंट, जो भी इंपॉर्टेंट लॉज होंगी, यानी कि जो फाइनेंस रिलेटेड लॉज होंगी, रेवेन्यू से रिलेटेड होंगी या लॉ से होंगी या मिलिट्री से होंगी, इनसे रिलेटेड जो भी लॉज बनेंगे उसमें वायसराय का एसेंट मिलना जरूरी है। जैसे इस टाइम पे राष्ट्रपति का एसेंट मिलना जरूरी है, वैसे ही उसमें उन इंपॉर्टेंट लॉज में वायसराय का एसेंट होना जरूरी है। ये भी इस एक्ट में एक प्रोविजन था। ठीक है, इसके साथ ही इन्होंने एसओएस यानी कि जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था जो कि लंदन में बैठता था, उसके पास भी एक पावर दिया। उसके पास ये पावर दिया कि अगर उस वायसराय की कोई काउंसिल कोई एक्ट पास करती है और <clears throat> एसओएस को वो एक्ट पसंद नहीं आता है, ठीक है, या एसओएस को, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को उस एक्ट में कुछ कमी नजर आती है, तो वो उस एक्ट को डिजॉल्व कर सकता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि एसओएस के पास इंडिया को गवर्न करने की कंप्लीट अथॉरिटी थी, कंप्लीट कंट्रोल था। तो उन्होंने एसओएस को ये पावर दिया कि वो वायसराय की काउंसिल के द्वारा बनाए गए किसी भी एक्ट को डिजॉल्व कर सकता है। ठीक है, अच्छा, ये जो फिफ्थ पांच मेंबर हो गए थे गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव काउंसिल में वायसराय की, ये आगे चल के और बढ़ाए गए और 1874 में इसका सिक्स्थ मेंबर भी ऐड हुआ, and that six member was responsible for public works department PWD। ठीक है, तो ये इंडिया काउंसिल एक्ट 1861 के सारे के सारे प्रोविजंस हैं। ठीक है, तो दोस्तों अब हम आज के लेक्चर को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आगे के जो एक्ट्स हैं उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपके पास सारे के सारे लेक्चर्स की जो इन्फॉर्मेशन है वो टाइम पे पहुंचती रहे और आपसे कोई भी लेक्चर छूटे ना। Thank you.